हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम कुछ प्रमुख खबरें डिस्कस करने वाले हैं जो आप सभी के DA/DR, बोनस और PLB से जुड़ी हुई है। क्या आपको DA/DR, बोनस का जो आपका पैसा है वो दुर्गा पूजा से पहले मिलेगा, इसको लेकर एक लेटर जारी हुआ है। 8TH पे कमीशन 2024, क्या उसका गठन होने वाला है? क्या 50% DA होने पर ये आपका बेसिक पे में मर्ज हो जाएगा? और क्या अक्टूबर की पेंशन दशहरा से पहले, दुर्गा पूजा से पहले आपके खाते में आ पाएगी? ये सारी बातें आज के अपने इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, सबसे पहले हम ये लेटर देखते हैं, confederation of central government employees and workers, जो 6 अक्टूबर 2023 को यहाँ पर जारी किया गया है। किसके नाम पर? Shrimati Nirmala Sitharaman, honourable finance minister, government of India, ministry of finance के नाम। सब्जेक्ट है declaration of DA/DR, PLB, productivity link bonus and ad hoc bonus. Respected madam, I would like to bring to your kind attention towards non declaration of due instalments of DA/DR 1 जुलाई 2023 से, जो अभी तक आपने डिक्लेयर नहीं किया है। नॉर्मली जो है सितंबर के लास्ट वीक में जो है DA/DR की घोषणा हो जाती है और अक्टूबर में 3 महीने का arrear normally first week of October दे दिया जाता है। Severe discontent is there amongst employees and pensioners, जिसकी वजह से एम्प्लॉइज और पेंशनर्स के बीच में काफ़ी बड़ा कहते हैं डिस्कंटेंट है over the delay in announcement of the same. Similarly, Durga Puja festival is approaching and the PLB and ad hoc bonus too are to be declared. Durga Puja आने वाली है और DA के साथ में प्रोडक्टिविटी लिंक बोनस और एडहॉक बोनस जो है ये भी आपको अभी जारी करना है, डिक्लेयर करना है, जिसमें भी काफ़ी देरी हो चुकी है। The confederation seeks your immediate intervention in the above matter and requested you to kindly cause the declaration, issuance of DA/DR orders and the bonus orders timely. और आपसे उम्मीद करते हैं कि देखिए आप जितना जल्दी हो सके DA/DR के लिए और बोनस के लिए ऑर्डर जारी करें समय रहते हुए। With profound regards, your sincerely S B Yadav, secretary general. यहाँ पर देखिए बताया गया है कि नॉर्मली सितंबर के लास्ट वीक में DA/DR पर घोषणा हो जाती है और अक्टूबर के फर्स्ट वीक में आपके खाते में तीन महीने की एरियर की किस्त जो है आ जाती है और उसके बाद आपका देखिए लगभग लगभग उसी टाइम पीरियड में एरियर जो है आपका बोनस का, आप कहें कि जो बोनस है आपका एडोक बोनस या मैं कहूँ इसको PLB जो भी रेलवेज सेंट्रल गवर्नमेंट के कर्मचारी हैं, तो ये घोषणा भी उस टाइम हो जाती है और ये इसका पैसा भी आपके खाते में फेस्टिवल से पहले आ जाता है। इसकी काफ़ी देरी हो चुकी है, आप देख रहे हैं यहाँ पर 7 अक्टूबर अभी हो चुका है, लेकिन अभी तक DA/DR पर किसी भी कैबिनेट मीटिंग में कोई फैसला नहीं लिया गया है। हो सकता है देखिए इस वीक जो मीटिंग होगी उसमें फैसला पक्का लिया जाएगा, लेकिन ये देरी जो है क्या इसकी वजह फेस्टिवल्स का डिले होना है या कोई और वजह है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा बात है। लेकिन जो हम डिस्कस करने वाले हैं तो सबसे पहली बात थी बोनस और DA/DR को लेकर। दूसरा सवाल यहाँ पर है कि क्या आठवां वेतन आयोग, जैसा सभी को पता है कि 2026 में ड्यू है और 2023-24 में यानी दो ढाई साल पहले इसका गठन कर दिया जाता है, तो क्या सरकार आठवें पे कमीशन का गठन करने वाली है? देखिए आजकल काफ़ी न्यूज़ चल रही हैं, आप गूगल पे देखें, आप यूट्यूब पे देखें तो बहुत से ऐसे न्यूज़ हैं जहां बताया जा रहा है कि देखिए इस पर चर्चा हो रही है और बात चल रही है। देखिए अभी तक सरकार की तरफ से ऑफिशियली इसके बारे में कोई भी बात नहीं बताई गई है, चाहे DA/DR हो, आठवां वेतन आयोग हो, DA 50% मर्ज वाली न्यूज़ हो, देखिए आपको डेली मिलेंगी न्यूज़ में देखने के लिए, लेकिन वास्तविकता कुछ भी नहीं है। वास्तविकता अभी कुछ भी नहीं है, ना तो आठवें वेतन आयोग का गठन अभी हो रहा है और DA जो है 50% क्रॉस होने पर जो मर्ज होने की बात है वो भी कहीं अभी तक दूर दूर तक किसी भी राजनीतिक गलियारे में सुनाई नहीं दे रही है। तो ये दोनों बातें अभी देखिए 2024 के चुनावों से पहले हो सकता है कुछ सरकार करे, लेकिन अभी तक इनके बारे में कोई भी डिस्कशन नहीं है। बात करते हैं अक्टूबर की पेंशन क्या दशहरा से पहले मिलेगी, ये बातें कहाँ से निकल के सामने आई? देखिए जब जुलाई और अगस्त में ओनम था या और भी फेस्टिवल्स थे, उस टाइम पे देखा होगा कि सरकार ने देखिए लेटर जारी किया था, मेमोरेंडम जारी किया था कि 24 तारीख में या 24 तारीख से पहले पहले जो है यहाँ पर पेंशन दे दी जाए, जो सैलरी है वो दे दी जाए, क्योंकि फेस्टिवल्स है। तो फेस्टिवल्स देखिए दशहरा भी है, तो और जो पूरे स्पेशली अगर नॉर्थ इंडिया की बात करें तो काफ़ी उत्साह के साथ, हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। तो अगर ये पैसा जो आपकी सैलरी का है, आपका पेंशन का है, वो आपको फेस्टिवल से पहले मिल जाएगा तो देखिए जो चौंध चांदनी होती है, चकाचौंध होती है, वो इतनी ज़्यादा बन जाती है और फेस्टिवल मनाने का मज़ा भी आता है। तो यही वजह है, देखिए उम्मीद की जा रही है कि शायद अक्टूबर की पेंशन दशहरा से पहले आ जाए, लेकिन अभी इसके रूप में कुछ भी औपचारिक ऐलान, कुछ भी घोषणा नहीं की गई है। जब आएगी वो उसी टाइम पता चलेगा। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अभी जो है इसके ऊपर कोई भी ऑफिशियल मेमोरेंडम जारी नहीं किया गया है। तो ये थी आज की प्रमुख खबरें। अगर जानकारी आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।